नमस्कार साथियों, मैं आपके बीच आज एक बार फिर उपस्थित हूँ एक छोटी सी मोटिवेशनल कहानी लेकर। मित्रों, मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ कि शिक्षा का उद्देश्य, आज की जो हमारी ट्रॉफी है, शिक्षा का उद्देश्य, शिक्षा का उद्देश्य क्या होना चाहिए मित्रों? मेरे ख्याल से शिक्षा का उद्देश्य हाई मेरिट नौकरी लेना नहीं होना चाहिए। शिक्षा का उद्देश्य ज्ञान का भंडारण करना होना चाहिए। जब शिक्षा का उद्देश्य ज्ञान का भंडारण करना होगा तब जाके इस देश में शिक्षित लोग पैदा होंगे और हमारी सोसाइटी शिक्षित बनेगी। और जब हम शिक्षित बनेंगे तो ऑटोमेटिक हमारी मेरिट भी हाई जाएगी और हमें नौकरी भी मिलेगी। मित्रों, मैं बताना चाहता हूँ कि पिछले कुछ समय से या माने एक दशक से हमारे शिक्षा के बीच में एक नया सिस्टम ला दिया गया है, मेरिट कट ऑफ, कि जिसकी मेरिट जितना ज़्यादा होगी उसकी चयन कर ली जाएगी, उसकी सिलेक्शन कर ली जाएगी आगे की पढ़ाई के लिए या फिर सर्विस के लिए। जिससे हमारे शिक्षा में यह हाई मेरिट रूपी जो दीमक है, यह दीमक बनकर घुस चुका है, जो हमारी पूरी शिक्षा प्रणाली को कमज़ोर कर बना रहा है, जर्जर बना रहा है, धराशायी बना रहा है। इसी का तो then है मित्रों कि हाई मेरिट के आधार पे आप एग्ज़ाम कराते हो, फिर बच्चे कोचिंग से या जैसे भी जहाँ से भी अपने हाई मेरिट लाने के चक्कर में हाई नंबर तो ला लेते हैं, उनकी सिलेक्शन भी हो जाती है और सिलेक्शन होने के बाद वो डॉक्टर बन जाते हैं। लेकिन जब ऑपरेशन थिएटर में सर्जरी में जाते हैं और किसी व्यक्ति की सर्जरी करते हैं तो गलती से ब्लेड उस ऑपरेशन के अंदर अर्थात ऑपरेशन किया हुआ पेट के अंदर ही रह जाता है और बाद में यह पता चलता है कि अरे मरीज़ के पेट में ही कुछ छूट गया है। यह तो हाई मेरिट का ही तो then है मित्रों। मैं एक एग्जाम्पल, एक उदाहरण और देना चाहता हूँ। यह जो हाई मेरिट है, हाई मेरिट के आधार पे आप इंजीनियर का सिलेक्शन कर लेते हो, उसे नौकरी दे देते हो, उसे प्रोजेक्ट मिल जाती है और वह प्रोजेक्ट लेकर काम करना स्टार्ट कर देता है। इसी हाई मेरिट का then है मित्रों कि जब किसी मेट्रो का या किसी ब्रिज का फ्लाईओवर बन रहा होता है तो एकाएक धड़धड़ा के वह सारी ब्रिज गिर जाती है, वह सारी पुल बनी बनाई गिर जाती है और तो हम कहते हैं अरे क्या हो गया। उसके बाद हम कमेटी बैठाते हैं, जांच बैठाते हैं। उसके बाद क्या होता है मित्रों, वह जो गिरी हुई पुल, पुल गिरने से जिस मजदूर की या जिस आम व्यक्ति की मौत हो जाती है, क्या उस कमेटी के गठन होने के बाद उनकी वापसी हो जाती है, वापस हो जाते हैं? नहीं होते हैं। इसलिए मित्रों, मैं यह कहना चाहता हूँ कि आज हमारे शिक्षा के क्षेत्र में जो मेरिट रूपी दीमक घुस चुका है और हमारे शिक्षा प्रणाली को एकदम जर्जर कर रहा है, धराशायी कर रहा है, इसको रोकना होगा और इस पर विशेष काम करना होगा। देखिए, शिक्षा नीति।
जो 2022 तक नया लागू होने जा रहा है, इसमें कुछ आसार है, उम्मीद है, लेकिन कट ऑफ की बात उसमें भी नहीं की गई है, मेरिट की बात उसमें भी नहीं की गई है। इसलिए मेरा आपसे सुझाव है, सलाह है कि शिक्षा का उद्देश्य हाई मेरिट नौकरी लेना नहीं होना चाहिए। शिक्षा का उद्देश्य ज्ञान का भंडारण करना होना चाहिए। जब ज्ञान का भंडारण होगा आपके अंदर तो आप संस्कारित बनेंगे और मुश्किल से मुश्किल हालात से गुजरने के लिए आप सलूशन खुद ही ढूंढ लेंगे। जय हिंद।